गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ।
हर हर बोले ये जहां,
गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ।
देव सुर सरी नदियों की रानी,
देव सुर सरी नदियों की रानी।
अमृत जैसा तेरा है पानी,
अमृत जैसा तेरा है पानी।
गंगा में गोते तू लगा।
गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ।
प्रिय भक्तों, गंगा मैया गौमुख से निकलकर अपनी हजारों किलोमीटर यात्रा में बहुत से नगरों को पवित्र करती हुई जाती हैं और विभिन्न स्थानों पर पवित्र तीर्थों का निर्माण करती हैं और सभी तीर्थों की अपनी अपनी महिमा है। मां गंगा सभी स्थानों पर श्रद्धा पूर्वक पूजी जाती हैं। उन्हीं में से एक है गंगा sagar. गंगा sagar गंगा और sagar के संगम स्थल को कहा जाता है। यह गंगा मैया का भारत में अंतिम तीर्थ स्थल है। इसके पश्चात गंगा मैया sagar में विलीन हो जाती हैं। तो आइए आप भी हमारे साथ गंगा मैया के अंतिम तीर्थ गंगा sagar चलने की तैयारी करें।
ओ भक्तों कर लो तैयारी, गंगा sagar में भक्तों का मेला है भारी।
भक्तों कर लो तैयारी, गंगा sagar में भक्तों का मेला है भारी।
ओ भक्तों कर लो तैयारी, ओ।
जीवन अपना पावन कर लो गंगा सागर में।
जीवन अपना पावन कर लो गंगा सागर में।
अरे गंगा माँ के जल से नहा लो गंगा सागर में।
गंगा माँ के जल से नहा लो गंगा सागर में।
ओ इसकी महिमा है भारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
ओ भक्तों कर लो तैयारी। हाँ हो मकर संक्रांति की ये पावन बेला है आई।
मकर संक्रांति की ये पावन बेला है आई।
साधु संत और ऋषि मुनियों ने डुबकी है लगाई।
साधु संत और ऋषि मुनियों ने डुबकी है लगाई।
हाँ डुबकी तू भी लगा भाई, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
ओ भक्तों कर लो तैयारी, जय हो। अरे दिल्ली यूपी कलकत्ते से भक्त यहाँ पे आए।
दिल्ली यूपी कलकत्ते से भक्त यहाँ पे आए।
अरे गंगा सागर तीरथ आकर अपना शीश नवाए।
गंगा सागर तीर्थ आकर अपना शीश नवाए।
हो आई दुनिया है सारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
ओ भक्तों कर लो तैयारी, जय हो।
अरे सारे तीर्थ चाहे कर लो जीवन में हर बार,
सारे तीर्थ चाहे कर लो जीवन में हर बार।
गंगा सागर तीर्थ कर लो भक्तों एक बार।
गंगा सागर तीर्थ कर लो भक्तों एक बार।
ओ भक्ति मिल जाती सारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
ओ भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
ओ भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी।
ओ भक्तों कर लो तैयारी, गंगा सागर में भक्तों का मेला है भारी। भक्तों कर लो तैयारी। हाँ।
गंगा सागर को सब तीर्थों में सबसे पवित्र माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर गंगा जल सभी तीर्थों से पवित्र होकर पहुंचता है। इसलिए कहा जाता है कि सारे तीर्थ बार बार और गंगा सागर एक बार, अर्थात सभी तीर्थों में बार बार जाने पर जो पुण्य प्राप्त होता है उससे कहीं अधिक गंगा सागर में एक बार स्नान करने से ही प्राप्त हो जाता है। यह तीर्थ पश्चिमी बंगाल के प्रसिद्ध नगर कोलकाता के पास स्थित है। यहाँ पर श्री कपिल मुनि तथा गंगा माता का भव्य मंदिर स्थित है।
गंगे माँ, गंगे माँ, गंगे माँ, गंगे माँ।
हर हर बोले ये जहां,
गंगे माँ, गंगे माँ, गंगे माँ, गंगे माँ।
देव सुर सरी नदियों की रानी,
देव सुर सरी नदियों की रानी।
अमृत जैसा तेरा है पानी,
अमृत जैसा तेरा है पानी।
गंगा में गोते तू लगा,
गंगे माँ, गंगे माँ, गंगे माँ, गंगे माँ।
ब्रह्म का मंडल तुमरो वासा,
ब्रह्म का मंडल तुमरो वासा।
पूर्ण करती सबकी आशा,
पूर्ण करती सबकी आशा।
सोए भाग देती है जगा।
गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ।
गंगा सागर में गंगा स्नान अर्थात मकर संक्रांति के समय एक बहुत बड़े मेले का आयोजन होता है, जो पश्चिमी बंगाल का सबसे बड़ा मेला है। वैसे तो ये मेला सुदूर गंगा और सागर के संगम स्थल पर लगता है, परंतु इस मेले की मनोहारी छटा आपको कोलकाता के प्रवेश द्वार पर हावड़ा से ही आकर्षित करने लगती है।
धरती पे आई सारी दुनिया को भाई, हर हर गंगे हर हर गंगे हर हर गंगे। तृष्णा मिटा हाँ मिटा, आजा आजा धरती पे आई सारी दुनिया को भाई, हर हर गंगे हर हर गंगे हर हर गंगे। तृष्णा मिटा हाँ मिटा, आजा आजा धरती पे आई सारी दुनिया को भाई, गंगे माँ गंगे माँ।
इस स्थान के लिए श्रद्धालु विभिन्न प्रांतों से रेल मार्ग तथा सड़क मार्ग के द्वारा हावड़ा पहुंचते हैं। हावड़ा से सभी यात्रियों को बाबू घाट पहुंचना होता है। बाबू घाट पर सरकार तथा समाज सेवी संस्थाओं द्वारा यात्रियों के लिए ठहरने की उचित व्यवस्था की जाती है। बाबू घाट गंगा सागर का प्रवेश द्वार है। यहां से बस यात्री 8 नंबर जेटी घाट पहुंचते हैं तथा रेल द्वारा शियालदा आए यात्री नामखाना पहुंचते हैं। यहां से सभी यात्री समुद्री मार्ग से जलपोत द्वारा चेमागुड़ी पहुंचते हैं और चेमागुड़ी से गंगा सागर पहुंचा जाता है।
गंगा sagar आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा sagar आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
हाँ गंगा sagar आया करो, जय माँ गंगे बुलाया करो।
गंगा sagar आया करो, जय माँ गंगे बुलाया करो।
प्रेम से गोता, और प्रेम से गोता लगाया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा sagar आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो। गंगा sagar आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
कपिल मुनि का आश्रम प्यारा, गंगा sagar का है किनारा।
गंगा sagar का है किनारा, गंगा sagar का है किनारा।
ओ कपिल मुनि का आश्रम प्यारा, गंगा sagar का है किनारा। श्रद्धा से दर्शन, हाँ श्रद्धा से दर्शन पाया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा sagar आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो। गंगा sagar आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
सारे तीर्थ हो बार बार, गंगा sagar बस एक बार।
गंगा sagar बस एक बार, sagar बस एक बार।
हाँ सारे तीरथ हो बार बार, गंगा सागर बस एक बार। तट पे शीश, हाँ तट पे शीश झुकाया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा सागर आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो। गंगा सागर आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा सागर तीरथ आओ, अपना जीवन सफल बनाओ।
अपना जीवन सफल बनाओ, अपना जीवन सफल बनाओ।
हाँ गंगा सागर तीरथ आओ, अपना जीवन सफल बनाओ। गंगा में डुबकी, गंगा में डुबकी लगाया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा सागर आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो। गंगा सागर आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा सागर अमृत पी लो, गंगा की भक्ति में जी लो।
गंगा की भक्ति में जी लो, गंगा की भक्ति में जी लो।
हाँ गंगा सागर अमृत पी लो, गंगा की भक्ति में जी लो। अपने मन में, हाँ मन में नाम ध्याया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा सागर आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो। गंगा सागर आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा सागर आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
गंगा सागर आया करो, हर हर गंगे बुलाया करो।
यहाँ पर यात्रियों की सुरक्षा हेतु पुलिस तथा जल सेना के जवान सदैव मुस्तैद रहते हैं। गंगा सागर स्थल से कचूवेडिया होते हुए यात्री मेला स्थल आते हैं, जो कि यात्रा का अंतिम पड़ाव है। यहाँ पर भी यात्रियों के ठहरने के लिए अस्थायी बसेरों की व्यवस्था की जाती है। मेले के समय कपिल मुनि के मंदिर को विशेष रूप से सजाया जाता है, जो कि यहाँ का मुख्य मंदिर है।
चली चली भागीरथ संग चली रे, चली चली भागीरथ संग चली रे। होते लोक पर लोक किया शिव ने शांत क्रोध, गंगा गाँव गाँव शहर शहर गली रे। चली चली भागीरथ संग चली रे, चली चली भागीरथ संग चली रे। होते लोक पर लोक किया शिव ने शांत क्रोध, गंगा गाँव गाँव शहर शहर गली रे। चली चली भागीरथ संग चली रे।
कपिल मुनि के दाईं ओर राजा सगर तथा बाईं ओर माता गंगा का मंदिर स्थित है, जिसमें गंगा मैया राजा भागीरथ को अपनी गोद में लिए हुए मंदिर में विराजमान है। कपिल मुनि ध्यान मुद्रा में हैं, जिनके दाएं हाथ में माला तथा बाएं हाथ में कमंडल सुशोभित है। पंचनाग मुनि जी की शोभा में चार चांद लगा रहे हैं। इनके पार्श्व भाग में चंद्र तथा सूर्य दोनों स्थित हैं, जो सूर्य तथा चंद्र दोनों वंशधरों का प्रतीक है।
तो भक्तों, इस प्रकार जब गंगा मैया सगर पुत्रों का कल्याण कर महासागर में विलीन होने लगी, तो महर्षि भगीरथ ने हाथ जोड़कर गंगा मां का धन्यवाद किया और विनती की, हे मां, जिस प्रकार आपने मुझे और मेरे पूर्वजों को पार लगाया है, उसी प्रकार आप सारे जग को भव सागर से पार लगाती रहें। इस पर मां गंगा ने प्रसन्न होकर कहा, पाप मुक्त होगी वसुधा, सब दुख दरिद्र मिट जाएंगे। मुझे धरा पर लाने वाले लोग तेरा गुण गाएंगे।
भागीरथी कहलाऊंगी मैं, पार लगाऊंगी जग को। बोलो हर हर गंगे माँ, बोलो जय जय गंगे माँ।
बोलो हर हर गंगे माँ, बोलो जय जय गंगे माँ।
गंगा की अवतरण कथा है भक्तों।
puja पाठ, आराधना, कीर्तन, वंदना, समर्पण, ध्यान, दान आदि भगवान से सीधा संबंध स्थापित करने का मार्ग है। इसलिए यहाँ पर लाखों श्रद्धालु स्नान कर puja पाठ, कर्मकांड, दान तथा साधना में लीन दिखाई पड़ते हैं। यहाँ पर शुभ कर्मों का अलग ही महत्व है। यहाँ आने वाले यात्रियों की सभी मनोकामनाएं गंगा मां पूर्ण कर उनको पापों से मुक्त करती हैं।
करते हैं बेड़ा पार दयालु माँ गंगे, दयालु माँ गंगे।
धर्म ग्रंथों के अनुसार यहाँ puja पाठ तथा गौदान करने वाला व्यक्ति देह त्याग के पश्चात स्वर्गवास का अधिकारी होता है।
आई ब्रह्मलोक से गंगा मैया तारने, आई ब्रह्मलोक से गंगा मैया तारने। दुनिया
शास्त्रों के अनुसार जब जब इस धरती पर पाप बढ़ता है तो भगवान विष्णु विभिन्न रूपों में अवतार लेते हैं। कहा जाता है कि गंगा मां के धरावतरण के लिए भगवान विष्णु ने ही श्री कपिल मुनि के रूप में अवतार लिया तथा पाप नाशिनी गंगे को इस धरा पर लेकर आए, इसलिए इनको भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। आइए श्री कपिल मुनि की वंदना करते हैं। प्रेम से बोलिए ओम श्री कपिल मुनि देवाय नमः।
ॐ नमो नारायणाय। ॐ नमो नारायणाय।
ॐ नमो नारायणाय, ॐ नमो नारायणाय,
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 ॐ नमो नारायणाय, ॐ नमो नारायणाय।
कपिल मुनि की बाईं ओर वन देवी विशालक्ष्मी गौरी तथा इंद्रदेव अपने श्याम वर्ण घोड़े सहित विराजमान हैं। इनके साथ ही कपिलेश्वर महादेव भी सपरिवार यहाँ विराजित हैं।
नारायणाय, ॐ नमो नारायणाय,
ॐ नमो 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 नारायणाय।
गंगा sagar, ये तो नाम भी इतना पवित्र माना जाता है कि इसके श्रवण मात्र से ही पुण्य की प्राप्ति होती है और मन को असीम शांति मिलती है।
जो गंगा sagar आया, संगम में गोता लगाया, भव से वो पार हो गया। जो गंगा sagar आया, संगम में गोता लगाया, भव से वो पार हो गया।
जो गंगा sagar आया, संगम में गोता लगाया, भव से वो पार हो गया। जो गंगा sagar आया।
गंगा सागर तीर्थ जाऊं, कपिल मुनि के दर्शन पाऊं। गंगा सागर तीर्थ जाऊं, कपिल मुनि के दर्शन पाऊं। संगम जाके डुबकी लगाऊं, जन्मों के सोए भाग जगाऊं। हर हर गंगे जो बुलाए, गंगा सागर जो नहाए, भव से वो पार हो गया।
जो गंगा सागर आया, संगम में गोता लगाया, भव से वो पार हो गया। जो गंगा सागर आया।
गंगा सागर मेला है भारी, हर कोई जाने की कर तैयारी। गंगा सागर मेला है भारी, हर कोई जाने की कर तैयारी। ढोल बजाए कोई नाचे गाए, गंगा माँ की जय जय बुलाए। गंगा को शीश नवाए, जल से वो जाके नहाए, भव से वो पार हो गया।
जो गंगा सागर आया, संगम में गोता लगाया, भव से वो पार हो गया। जो गंगा सागर आया।
जीते जी जो भक्तों स्वर्ग है पाना, एक बार जाके गंगा सागर नहाना। जीते जी जो भक्तों स्वर्ग है पाना, एक बार जाके गंगा सागर नहाना। सारे तीर्थों का मिलता है फल, ऐसा पावन संगम का जल। हो इस जल में जो भी नहाए, प्रभु चरणों की रज पाए, भव से वो पार हो गया।
जो गंगा सागर आया, संगम में गोता लगाया, भव से वो पार हो गया, जो गंगा सागर आया।
नारायणाय, ओम नमो नारायणाय।
आइए स्नान एवं पूजा पाठ के पश्चात मेले का भ्रमण करते हैं।
ओम
इस विशाल मेले का मुख्य आकर्षण यहाँ नागा साधुओं की उपस्थिति भी होती है, जो जनवरी की ठिठुरती सर्दी में भी नग्नावस्था में अपनी धुन में मस्त शांत स्वभाव से श्रद्धालुओं को आशीर्वाद देते रहते हैं।
ओम नमो नारायणाय, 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 ओम नमो
इस मेले में साधारण भक्तों के साथ साथ बहुत बड़ी संख्या में साधु सन्यासियों तथा बैरागी संतों की भी होती है, जो नाचते गाते कीर्तन करते यहाँ के भक्तिमय वातावरण की शोभा कई गुना बढ़ा देते हैं। यहाँ की लोक परंपरा के अनुसार श्रद्धालु गोदान भी करते हैं, जो कि पुण्य प्राप्ति का एक और साधन है। यहाँ पर देशी श्रद्धालुओं के साथ साथ विदेशी सैलानियों को भी काफी संख्या में देखा जा सकता है, जो अलग ही अंदाज में मेले का आनंद लेते हैं।
नमो नारायणाय,
इन सबसे अलग कुछ संप्रदायों के लोग अपनी गुरु की प्रतिमाओं सहित भव्य झांकियां निकालते हैं।
नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय।
बड़ा बाजार यहाँ का महत्वपूर्ण स्थान है, जहाँ से आप अपने उपयोग की सभी वस्तुओं को आसानी से उपलब्ध पाते हैं तथा गंगा सागर मेले की स्मृति स्वरूप खरीदारी भी कर सकते हैं।
चलो गंगा सागर की ओर, मचाते जयकारों का शोर। जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ।
चलो गंगा सागर की ओर, मचाते जयकारों का शोर। जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ। जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ।
कपिल मुनि का आश्रम प्यारा,
कपिल मुनि का आश्रम प्यारा,
गंगा सागर तीरथ न्यारा।
गंगा सागर तीरथ न्यारा।
ऐसा तीरथ नहीं कोई और, चलो गंगा सागर की ओर। जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ।
जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ। जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ।
सारे तीरथ बारी बारी,
सारे तीरथ बारी बारी,
गंगा सागर बस एक बारी।
गंगा सागर बस एक बारी।
जहाँ कटती पापों की डोर, चलो गंगा सागर की ओर। जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ।
जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ। जय बोलो गंगे माँ के हर हर गंगे माँ।
गंगा सागर आके नहा लो,
गंगा सागर आके नहा लो,
जन्मों जन्मों का पुण्य तो पालो,
जन्मों जन्मों का पुण्य तो पालो।
बरसे कृपा हर ओर, चलो गंगा सागर की ओर। जब बोलो गंगे माँ, के हर हर गंगे माँ। जय हो।
बोलो गंगे माँ, के हर हर गंगे माँ। के बोलो गंगे माँ, के हर हर गंगे माँ।
मन खुशी से है हर्षाया,
मन खुशी से है हर्षाया,
गंगे माँ ने मुझे बुलाया,
गंगे माँ ने मुझे बुलाया।
आई जीवन में सुख की भोर, चलो गंगा सागर की ओर। जब बोलो गंगे माँ, के हर हर गंगे माँ। बोलो
बोलो गंगे माँ, के हर हर गंगे माँ। के बोलो गंगे माँ, के हर हर गंगे माँ।
मेले का एक महत्वपूर्ण स्थल है यहाँ का सूचना प्रसारण केंद्र, जो यहाँ गुमशुदा व्यक्तियों की सूचना प्रसारित करता रहता है और बिछड़े हुए लोगों को मिलाकर उनकी यात्रा को सफल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इन बिछड़ों को मिलाने में बजरंग परिषद की भी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है।
ओम जय शिव शंकर, जय जय अभयंकर।
इसके अतिरिक्त मेले में विभिन्न संस्थाओं द्वारा निःशुल्क चिकित्सा शिविरों का आयोजन किया जाता है, जो निस्वार्थ भाव से श्रद्धालुओं की सेवा करते रहते हैं।
जय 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 काशी विश्वेश्वर, जय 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 बाबा महाकालेश्वर। जय
अपनी यात्रा को सफल बनाने के लिए इन बातों का विशेष ध्यान रखिए। सर्द मौसम के अनुकूल कपड़ों का चुनाव कीजिए। अपने परिजनों तथा सामान का सदैव ख्याल रखें तथा इन्हें अपने से दूर न होने दें। स्नान के लिए ज्यादा गहरे पानी में न जाएं। किसी अनजान व्यक्ति पर विश्वास न करें तथा न ही कुछ खाने पीने की वस्तु या प्रसाद ग्रहण करें। यदि किसी कारणवश आपका कोई परिजन बिछड़ जाए तो धैर्य बनाए रखें तथा तुरंत सूचना प्रसारण केंद्र को इसकी सूचना दें तथा प्रसारित होने वाली सूचनाओं को ध्यानपूर्वक सुनें। प्रिय भक्तजनों, गंगा सागर तीर्थ के कण कण में देवी देवताओं का वास है। यहाँ की यात्रा कर तन मन पवित्र हो जाता है। हमने अपनी इस यात्रा की जानकारियां पूरी सावधानी के साथ दी हैं, परंतु फिर भी यदि हमसे कोई त्रुटि रह गई है तो हम क्षमा प्रार्थी हैं और माता गंगा तथा भगवान कपिल मुनि से आपकी यात्रा सफल करने की कामना के साथ इस यात्रा का समापन करते हैं। तो भक्तों, प्रेम से बोलिए, ओम श्री कपिल मुनि देवाय नमः।
जय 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 बाबा बटुके।
ओम जय गंगे माता, मैया जय गंगे माता। जो नर तुमको ध्याता, जो नर तुमको ध्याता, मन वांछित फल पाता। ओम जय गंगे माता।
चंद्र सी ज्योति तुम्हारी, जल निर्मल आता। शरण पड़े जो तेरी, शरण पड़े जो तेरी, सो नर तर जाता। ओम जय गंगे माता। पुत्र सगर के तारे, सब जग को ज्ञाता। कृपा दृष्टि हो तुम्हारी, कृपा दृष्टि हो तुम्हारी, त्रिभुवन सुखदाता। ओम जय गंगे माता। एक बार जो प्राणी शरण तेरी आता, यम की त्रास मिटा कर, यम की त्रास मिटा कर, परम गति पाता। ओम जय गंगे माता।
आरती मात तुम्हारी जो जन नित गाता। सेवक वही सहज में, सेवक वही सहज में, मुक्ति वही पाता। ओम जय गंगे माता। ओम जय गंगे माता, मैया जय गंगे माता। जो नर तुमको ध्याता, जो नर तुमको ध्याता, मन वांछित फल पाता। ओम जय गंगे माता।